Hello my dear friends and students, once more you are welcome to my YouTube channel English Max. हम लोग THEAMETIC VOCAB में ढेर सारे सेशन कर चुके हैं और आज का सेशन है कुछ प्लेसेस से रिलेटेड। जैसे ट्रेन में जहां पर खाना बनता है, जो जहां पे बर्तन वर्तन रखा जाता है, उसको क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पेंट्री। और जहां पर हवाई जहाज खड़े किए जाते हैं एयरपोर्ट पे, ढेर सारे हवाई जहाज जहां एक जगह खड़े होते हैं, जैसे गाड़ियां रखने के लिए गैरेज होता है, कपड़े टांगने के लिए वार्डरोब होता है, वैसे हवाई जहाज कहीं पर एक जगह पे खड़े किए जाते हैं, उससे रिलेटेड वर्ड जो हवाई जहाज के खड़े करने की जगह होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हैंगर। तो इसी तरह के बहुत सारे वर्ड्स हैं जो जगहों से रिलेटेड हैं। जहां बियर बनती है, जहां शराब बनती है, उसको क्या कहते हैं, जहां सिक्के ढाले जाते हैं उसको क्या कहते हैं। ऐसे ही जगहों से रिलेटेड वर्ड्स आज हमने कलेक्ट कर रखे हैं और ये वर्ड्स एग्जाम्स में बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे भी गए हैं। तो आज का ये सेशन हम लोग इसी पर, इसी को डेडिकेट करते हैं। ये है रिलेटेड टू प्लेसेस।
और हाँ, एक बात कहना मैं भूल गया कि ये दो पार्ट में है, तो पहला पार्ट आज शुरू कर रहे हैं, अगला पार्ट जल्दी ही आपको मिल जाएगा। ठीक, तो आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं यहाँ से। आपको सात आठ वर्ड दिखाई दे रहे होंगे, तो जितना भी है एक एक करके करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो पहला वर्ड देखिए लिखा हुआ है बार्न, ठीक है ना, ये एग्जाम में आ चुका है, ये आया हुआ क्वेश्चन है। बार्न का मतलब होता है कि large farm house for storing corn या hay, large farm house for storing corn या हे। कॉर्न का मतलब क्या होता है? अनाज होता है, और हे का मतलब क्या होता है? भूसा। तो जो लोग गांव के होंगे, जिन्होंने खेती किसानी की होगी, खेतों में काम किया होगा, उन्हें तो भली भांति पता है ना कि ये हे क्या होता है, भूसा होता है। अच्छा, बार्न की जो शुद्ध हिंदी है, देसी देसी वाली जिसे कहते हैं, देसी क्या साहित्यिक हिंदी है, ऐसा नहीं है देसी है, उसको हम लोग कहते हैं खलिहान। लेकिन सब लोग ये समझ नहीं पाएंगे खलिहान क्या होता है। जो लोग गांव के हैं, खेती किसानी किए हैं, वो जानते हैं खलिहान क्या होता है। तो बार्न होता है खलिहान। जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो ये समझें कि this is a large farm house where corn और hay is stored after winnowing. ठीक है ना, बात समझ में आ गई। अगला वर्ड चलते हैं और अगला वर्ड है हमारा ग्रेनरी। तो ग्रेनरी क्या होता है? ये बार्न के बाद का स्टेप है। बार्न में जहाँ पे मड़ाई की जाती है गेहूं की, धान की, इन सब की, जहाँ मड़ाई होती है वो हो गया बार्न, खेत में जहाँ रखा जाता है। और ग्रेनरी होती है जहाँ हम लाके स्टोर करते हैं, ठीक है ना। ये खेत में होता है, ये फार्म हाउस में होता है बार्न, और ये क्या होता है? ये घर में होता है स्टोर। अच्छा, ग्रेनरी सबके घर में होती है, आप किसान हो चाहे ना हो, आप महीने भर के लिए, दो महीने के लिए, छः महीने के गेहूं चावल खरीद के जो रखते हैं जहाँ पे, उसी को ग्रेनरी कहा जाता है। हिंदी में इसको कहा जाता है गोदाम। क्या कहा जाता है? गोदाम। अब ये ध्यान रखिएगा कि ये गोदाम कपड़े की गोदाम नहीं है ना खाद की गोदाम है। गोदाम का मतलब क्या हुआ, जो ऐसे ही दूसरे वर्ड में हम एक और वर्ड इसके लिए लगा सकते हैं, ज़्यादा सुटेबल होगा I think, कि हम लोगों में से अधिकांश लोग जानते होंगे ना, एक शब्द होता है भंडार, ठीक है ना, तो वो भंडार होता है। गांव में मड़ाई वड़ाई करने के बाद गेहूं जहाँ रखा जाता है, भंडार किया जाता है, उसे कहते हैं भंडार या ग्रेनरी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड हमारा है हर्बेरियम। तो हर्बेरियम तो आप लोगों को पता होगा, हाई स्कूल में अपने फाइल बनाई होगी हर्बेरियम। जो लोग बायो लिए होंगे उन्होंने हर्बेरियम फाइल बनाई होगी। तो इसमें अनाज के दाने होते हैं और पौधों की पत्तियां वगैरह होती हैं, उनको कलेक्ट करके उनके पार्ट्स वगैरह के नाम लिखे जाते हैं, वो हर्बेरियम फाइल होती है। तो ऐसे हर्बेरियम का मतलब क्या हुआ, हर्बेरियम अ प्लेस या रूम, एक ऐसा, ऐसी जगह होती है जहाँ कलेक्शन ऑफ ड्राई प्लांट्स, पौधों को सुखा करके उसको कलेक्ट किया जाता है, उसको रखा जाता है, वो हर्बेरियम कहा जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए अगला वर्ड, अगला वर्ड है आपका आर्चर्ड। आर्चर्ड का मतलब जानते हैं क्या होता है? आर्चर्ड का मतलब होता है बाग, ठीक है ना। अब आप कहेंगे कि ये बाग क्या होता है, भैया बाग नहीं जानते क्या? बाग और बगीचा दो शब्द होंगे हिंदी में। बगीचा होता है गार्डन और बाग होता है आर्चर्ड। तो बाग जो होता है ना, इसमें फलों वाले पेड़ लगाए जाते हैं। कौन सा वाला? फलों वाले पेड़ होते हैं। और गार्डन जो होता है उसमें फूलों वाला पेड़ होता है। फूलों वाला पेड़ का होगा, फूलों वाले तो पौधे होते हैं और पेड़ तो फलों वाले होते हैं। तो आर्चर्ड क्या होता है? फलों की बाग, जहाँ पे फल उगाए जाएंगे। ये हो गया। देखिए ना, where fruit trees are grown, क्या खास तौर से ध्यान रखिएगा, फ्रूट ट्रीज। तो ये हो गया आर्चर्ड। अगला ले लीजिए ओएसिस, ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। ओएसिस वर्ड कई बार एग्जाम में आया है। ओएसिस का मतलब होता है, हिंदी में कहते हैं इसको मरु उद्यान। मरु उद्यान, देखिए मैं लिख रहा हूँ, आप समझिएगा। ये है मरु, मरु मतलब क्या हुआ? रेगिस्तान, और उद्यान का मतलब हो गया बगीचा। तो मरु उद्यान का मतलब क्या हो गया? मरुस्थल में या रेगिस्तान में जो बगीचा, जो गार्डन, जो आर्चर्ड देखने को मिलेगा उसे मरु उद्यान कहते हैं। आपको पता है कि रेगिस्तान में आर्चर्ड वगैरह, रेगिस्तान में रेत होती है, पानी नहीं होता है, तो वहाँ पे फल फूल पौधे ये सब बहुत कम देखने को मिलते हैं। कहीं कहीं पर इस रेगिस्तान पे कहीं पे पता लगा यहाँ इतनी दूर में क्या है, इतनी दूर में थोड़ा सा पानी है, तो यहीं घास फूस और कुछ पौधे, कुछ पत्तियाँ, पेड़ हो जाएंगे और कुछ यहाँ पे चिड़िया वगैरह, कुछ जानवर वगैरह रहने लगते हैं। तो पूरे रेगिस्तान का एक छोटा सा एरिया होता है जहाँ पे हरियाली होती है, उसे कहा जाता है ओएसिस। बड़ा खूबसूरत जगह होगी, ठीक है। देखिए a place in the desert, जहाँ ये डेजर्ट में एक प्लेस होती है जहाँ क्या होता है, वाटर और ग्रीनरी पाई जाएगी, उसको क्या कहेंगे? ओएसिस कहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है।
चलिए अगले वर्ड पे आते हैं, ऑब्जर्वेटरी। तो ऑब्जर्वेटरी क्या चीज़ होती है भाई? ऑब्जर्वेटरी क्या होती है? ऑब्जर्वेटरी को हिंदी में हम लोग कहते हैं वेधशाला। आपको पता होगा, जीएस में आपने पढ़ा होगा, अरे बा हमने लिख दिया, ये तो वेधशाला होती है। ठीक है, चलिए थोड़ी गलती हो जाती है कभी-कभी स्पेलिंग में। ये हुई वेधशाला। आपने पढ़ा होगा कि महाराजा जय सिंह ने, जयपुर के थे, महाराजा जय सिंह ने देश में कई सारी वेधशालाएँ बनवाई थी। ठीक है, तो वेधशाला क्या होती है, कौन सी जगह होती है वेधशाला? वेधशाला होती है जहाँ से एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस किए जाते हैं। एस्ट्रोनॉमिकल वेद ऑब्जर्वेशन मतलब हुआ नक्षत्रों का अध्ययन किया जाता है। यहाँ बड़ी-बड़ी दूरबीन रखी जाती हैं, वहाँ साइंटिस्ट वगैरह उसमें अंतरिक्ष में जो नक्षत्रों की गतिविधियाँ होती हैं, तारों का मूवमेंट्स होता है, यहाँ से वहाँ कौन कहाँ किधर जा रहा है, तो उस मूवमेंट्स पर नज़र रखते हैं, उसको कहते हैं ऑब्जर्वेटरी या वेधशाला। अच्छा, ऑब्जर्वेटरी और लेबोरेटरी में आप कंफ्यूज मत होइएगा। लेबोरेटरी मैंने लिखा नहीं है, इसलिए नहीं लिखा, मुझे याद था। लेबोरेटरी इसलिए नहीं लिखा कि आप लोग कहेंगे कि ये देखिए कितने बेसिक बेसिक वर्ड ला दिए हैं, तो इसलिए लेबोरेटरी लिखा नहीं था। मैंने सोचा था कि लेबोरेटरी बाद में डिस्कस कर देंगे। देखिए, लेबोरेटरी एक वर्ड होती है। लेबोरेटरी क्या होती है? प्रयोगशाला होती है। इसमें साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं। ठीक है, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं, वो लेबोरेटरी होता है। और ऑब्जर्वेटरी क्या होती है? इसमें एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन किए जाते हैं। दो सब वर्ड्स में अंतर ध्यान रखिएगा। You must know the difference between laboratory and observatory. Laboratory is a place where scientific experiment, experiments are carried out, और ऑब्जर्वेटरी होती है a place where astronomical observations are taken. ठीक है, दोनों में फ़र्क याद रखिएगा। एक लिखा नहीं था इसलिए बताया, और एक लिखा है इसलिए बताया, दोनों में डिफरेंस करना था। ठीक है, फिर हम लोग अब सिक्स के ऊपर बढ़ते हैं। हमारा है क्वेश्चन नंबर, अ, ये सेवन। तो देखिए अब इस पेज में ये आ गया सेवन वाला। सेवन है देखिए जिम्नेजियम, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं जिम। क्या कहते हैं इसको? जिम। आजकल सब लोगों को जिम का शौक सवार हो गया है। ठीक है, ज़्यादातर लोग जिम जाने लगे हैं। ठीक है, कुछ लोगों को मसल्स बनानी है बल्ले सल्ले, कुछ लोगों को पेट पचाना है, तो अलग-अलग कारण है <laughs> जिम जाने के सबके। फिलहाल आप किसी भी कारण से जाते हैं, आप ssc में या और किसी एग्जाम में ये पूछा जाएगा तो फिर वो कारण नहीं पूछेगा, वो पूछेगा कि जिम कैसी जगह है। तो जिम एक ऐसी जगह है जहाँ एथलेटिक एक्सरसाइजेस की जाती हैं। आप एग्ज़ाम में ये ना लिखिएगा कि जहाँ पेट पचाया जाता है <laughs> या जहाँ पर मसल्स बनाई जाती हैं, ये नहीं होगा। आपका आंसर होगा जहाँ एथलेटिक एक्सरसाइजेस की जाती हैं उसे जिम्नेजियम कहा जाता है। ठीक है, शॉर्ट में इसको जिम कहते हैं। ठीक, याद रखिएगा फिर से, एथलेटिक एक्सरसाइजेस के लिए होता है वो।
अगला वर्ड है आपका डिपॉट। तो डिपॉट कैसी जगह है? डिपॉट का मतलब आप समझते हैं, जिसको हिंदी में सीधे सीधे कह दिया जाता है डिपो, ठीक है, बुक डिपो। बुक डिपो मतलब क्या हुआ? बुक डिपो जहाँ पर बहुत सारी किताबें होंगी, तो कोई भी गुड्स जहाँ पे स्टोर होती हैं उसे कहा जाता है डिपो या डिपॉट कहते हैं। अब बात आई आर्चीव्स की, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। आर्चीव्स मतलब सुपर डुपर इंपॉर्टेंट वर्ड है आर्चीव। आर्चीव को क्या कहते हैं? अभिलेखागार। हिंदी में लिख दूं अभिलेखागार, यार बोल तो रहे हैं ना मुँह से, समझ में आ ही गया होगा, फिर भी लिख दे रहा हूँ, मेरा मन ही कर रहा है लिखने का तो मैं लिख दे रहा हूँ। लियो गलती हो गई, इस पे यही तो गड़बड़ होती है, इसीलिए लिखने से डरते हैं। अभिलेखागार, लेकिन अब लिखूंगा, ज़रूर लिखूंगा, सही सही लिखूंगा। ये हो गया अभिलेखा, अब ले पे एक मात्रा लगी, अभिलेखागार। अभिलेखागार का मतलब क्या हुआ? एक ऐसी जगह है जहां सरकारी दस्तावेज रखे जाते हैं, a place where government documents are kept. तो archives is a place where government records या government documents are kept, that is called archives. चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइन वर्ड हम लोग कर चुके हैं और ये रहा आपका question number, sorry question number, आदत पड़ गई डिस्कशन कराते समय, डिस्कशन में क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर बोलते हैं, अब यहाँ क्वेश्चन तो है नहीं, यहाँ तो वर्ड हैं, हमें बोलना चाहिए था वर्ड नंबर और निकल रहा है क्वेश्चन नंबर। खैर कोई बात नहीं, अगर मैं फिर से क्वेश्चन नंबर बोलूँ तो आप समझिएगा कि ये वर्ड नंबर बोल रहा हूँ मैं, ठीक है ना। तो भावनाओं पे जाइएगा, शब्दों पे नहीं। अगला वर्ड है म्यूजियम। तो म्यूजियम तो सब लोग जानते होंगे यार, म्यूजियम क्या होता है? संग्रहालय। और संग्रहालय में क्या होती हैं? एंशियंट प्राचीन महत्व की चीज़ें वहाँ इकट्ठा की गई रहती हैं और वहाँ लोग देखने जाते हैं। हम लोग भी सब लोग संग्रहालय में चीज़ें देखते हैं कि मुग़ल काल में सिक्के कैसे होते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में सब कैसे मिला। तो वही प्राचीन इतिहास में खुदाई उदाई में जो सब तमाम चीज़ें मिलती हैं, राजा महाराजाओं की निशानियाँ, तो उन सब चीज़ों को इकट्ठा करके एक जगह रखा जाता है, उसी को संग्रहालय कहते हैं, उसी को म्यूज़ियम कहते हैं। और एक वर्ड इससे पूछा जाता है कि जो म्यूजियम का केयर टेकर होता है, जो म्यूजियम का इंचार्ज होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं क्यूरेटर। तो आ, बाद में हम professions पर एक सीरीज़ लाएंगे, दो वीडियो करीब बनेगा professions पर, जैसे आज उस पर places पर बना रहे हैं वैसे ही professions पर भी बनाएंगे। तो म्यूजियम का इंचार्ज कौन होता है उसको क्यूरेटर कहते हैं। तो उस समय आएगा, आप दो तीन मतलब दो चार दिन वेट करिए, जल्दी ही वो भी लाने वाले हैं, क्योंकि उससे भी एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्लेसेस हो गए और professions हो गए, इन सबसे ढेर सारे क्वेश्चन आते हैं। तो इसको मैं धीरे धीरे करके एक एक करके सबको समेट दूंगा, आप परेशान ना होइए, ठीक है। परेशान ना होने की ऐसे परेशानी कोई बात ही नहीं है, आप खुश रहिए, आपको बना बनाया मिलने वाला है हलवा, ठीक है, लेकिन नोट्स बनाते रहिएगा आप लोग। तो म्यूजियम क्या हो गया? संग्रहालय हो गया। चलिए एक बार फिर इसको देखते हैं। म्यूजियम स्टेटमेंट क्या होगा? A place where treasures of art, ठीक है ना, आर्ट का खजाना रखा होगा, क्यूरियोसिटीज़ का खजाना रखा हो, ये सारी चीज़ें प्रिजर्व करके रखी जाती हैं और उनका एग्जीबिशन लगता है। ध्यान रखिएगा कि ये एग्जीबिटेड होती हैं, इनका एग्जीबिशन लगता है। और इंसिनरेटर क्या होता है? इंसिनरेटर एक ऐसी जगह होती है, ठीक है ना, house refuse is reduced to ashes, ठीक। हाउस रिफ्यूज का मतलब हुआ घर का कूड़ा कचरा हो गया, house refuse is reduced to ashes. तो घर से कूड़ा कचरा इकट्ठा करके ले जाते हैं एक जगह, उसमें आग लगा देते हैं, फूंक देते हैं, जला देते हैं। कूड़ा कचरा जहाँ जलाते हैं उस जगह को कहा जाता है इंसिनरेटर। बात समझ में आ गई, ये इंसिनरेटर था। अगला है डेयरी, बताने की ज़रूरत नहीं, आप लोग जानते होंगे। डेयरी क्या होगी? डेयरी मतलब जहाँ दूध वगैरह मिलता है, दूध दही घी ये सब चीज़ें मिलती हैं, तो उसको डेयरी कहते हैं। प्लेस वेयर मिल्क या मिल्क कन्वर्टेड इनटू बटर या चीज़, ठीक है ना, या मिल्क प्रोडक्ट जहाँ पे मिलते हैं उसको हम लोग डेयरी कहते हैं। चलिए ठीक है, डेयरी भी जानते हैं आप। बेकरी क्या होती है? बेकरी एक ऐसी जगह होती है जहाँ ब्रेड वगैरह केक वगैरह बनता है। ब्रेड है, केक है, बिस्किट है, ये सब चीज़ें जहाँ पर बनती हैं उसे कहते हैं हम लोग बेकरी, ठीक है। तो बेकरी से क्वेश्चन आ चुका है। कन्फेक्शनरी क्या चीज़ होती है जी? कन्फेक्शनरी होती है जहाँ स्वीट इज़ मेड, मतलब क्या हुआ, जहाँ पर मिठाई बनती है। तो कन्फेक्शनरी आप कह सकते हैं ना, हलवाई की दुकान। कन्फेक्शनर किसको कहते हैं? हलवाई को कहते हैं कन्फेक्शनर। और कन्फेक्शनरी होती है हलवाई की दुकान जहाँ मिठाइयाँ बनती हैं, ठीक। तो मुंह में पानी ना आए, मन करे तो जाके खा लो, और ये ना कहना कि सर जी पैसे दे दीजिए, सर जी पैसे नहीं देने वाले, ठीक है। मन तुम्हारा कर रहा है खाने का, जाओ खा लो, ठीक। अब एक जगह होती है मिंट, ये एग्जाम में बहुत बार पूछी जा चुकी है, हद से ज़्यादा बार। मिंट क्या होता है? एक ऐसी जगह है जहाँ पर सिक्के या मेडल्स वगैरह ढाले जाते हैं। यहाँ पे कॉइन लिखा हुआ है, मनी इज कॉइन्ड, जहाँ कॉइन ढाले जाते हैं। और कॉइन के साथ में एक बात और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मेडल्स भी बनते हैं, हालांकि आजकल केवल कॉइन ही बन रहे हैं। तो मिंट उस जगह को कहते हैं जहाँ पर सिक्के ढाले जाते हैं। हिंदी में बता सकते हैं क्या आप में से कोई कि इसको क्या कहते हैं? हिंदी में इसको कहते हैं टकसाल। क्या होगी? टकसाल कहते हैं, ठीक, ये है। अब एक सवाल आप लोगों से है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब ज़रूर दीजिएगा कि इंडिया में कितनी टकसालें हैं, कितनी मिंट्स हैं और कहाँ कहाँ पर हैं। एक ही हो तो एक का नाम बताइएगा, एक से ज़्यादा हो तो उनका नाम बताइए, कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। चलिए, तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, देखें आप लोगों को कितना आता है। अगला वर्ड है हमारा स्कलरी, बहुत बढ़िया वर्ड है, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ये मिंट भी बहुत बार पूछा गया है।
स्कलरी कैसी जगह होती है? देखिए स्कलरी होती है ना घर में, उस जगह को कहते हैं जहाँ बर्तन धोए जाते हैं, ठीक है। घर के जो डिशेज़ वगैरह होते हैं, एक ऐसी जगह प्लेट है, डिशेज़ हैं, पॉट्स हैं, या इस तरह की जो कुकिंग चीज़ें हैं, कढ़ाई है, भगोना है, कलछुल है, <laughs> चिमटा है, ये सब चीज़ें जहाँ वॉश्ड अप की जाती हैं, जहाँ धोई जाती हैं, उसको स्कलरी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, वंस मोर आप इस वर्ड को अच्छे से देख लीजिए, ये क्या है, स्कलरी है, ठीक है। कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, गौर से ज़रा। हैंगर, ये वर्ड भी दो हज़ार, अ, 2020 में भी तो आ चुका है, ये 2020 के, अ, cgl में ये क्वेश्चन आया है, cgl है, chsl में हैंगर, ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। अभी ताज़ा ताज़ा बात है, 2020 की बात है। और पिछले प्रैक्टिस सेट में ये वर्ड आया भी था, मैंने आपको बताया भी था। ये है कि a place for housing aeroplanes. Airport क्या होता है, जहाँ से हवाई जहाज़ उड़ाए जाते हैं, टेक ऑफ करते हैं, लैंड करते हैं, वो पट्टी रनवे, उसको कहते हैं एयरपोर्ट। और हैंगर क्या होता है, हैंगर समझ लो हवाई जहाज़ का गैरेज भाई, जहाँ पर हवाई जहाज़ की मरम्मत वगैरह की जाती है, जहाँ पर खड़े कर दिए जाते हैं आने के बाद, वो होता है हैंगर। अब ये मत समझिएगा कि जहाँ आप अपनी शर्ट टांगते हैं, शर्ट टांगते हैं जो, वो भी हैंगर है, और जहाँ हवाई जहाज़ खड़े किए जाते हैं वो भी हैंगर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक वर्ड आपको मिलेगा कैबूस या गैली। कैबूस या गैली क्या होता है, शिप में जो किचन होता है, शिप का किचन, ठीक है। तो जैसे ट्रेन में जो किचन होता है उसको क्या कहते हैं, पेंट्री, और शिप में जो किचन होता है उसको क्या कहते हैं, कैबूज या गैली। पेंट्री भी कहीं लिखा होगा ऊपर नीचे ये वर्ड, हाँ मुझे इसको यहीं लिखना चाहिए था, अगर यहीं पर मैं पेंट्री लिखा होता तो ज़्यादा अच्छी बात होती, लेकिन कोई बात नहीं, अगर मैं यहाँ नहीं लिख पाया तो उस समय ध्यान नहीं आया था, अब ध्यान आ रहा है। पेंट्री क्या होता है, पेंट्री होता है ट्रेन में जो रसोई होती है, ट्रेन में जो खाने वाने का डिब्बा होता है वो पेंट्री होती है। और शिप में जो, अ, खाना पीना बनाने का या शिप का जो किचन होता है उसके गैली या कैबूज कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए एक वर्ड और देखते हैं हम लोग, क्वे क्या होता है। क्वे, क्वे होता है एक ऐसी जगह शिप को लोड या अनलोड किया जाता है, ठीक है। तो चलिए मैं, अ, क्वे को नीचे वाले वर्ड्स के साथ पढ़ाता हूँ तो ज़्यादा अच्छा होगा, मिलते जुलते वर्ड होंगे ना तो ये ज़्यादा ठीक होगा। चलिए नीचे चल के पढ़ते हैं हम लोग क्वे को। ये रहा देखिए हमारा क्वे। क्वे के लिए क्या लिखा है, एक प्लेस, अ प्लेस छोड़िए या लिखिए सीधे सीधे कहाँ, ships are loaded unloaded. Ship को जहाँ लोड अनलोड अपलोड किया जाता है उसको कहते हैं क्वे, ठीक है। और एक वर्ड होती है डॉक। डॉक क्या वर्ड होता है, जहाँ शिप को रिपेयर वगैरह किया जाता है, जहाँ इनको बनाया जाता है, ठीक है, शिप वगैरह की जहाँ मरम्मत की जाती है। अब आप कहेंगे एक वर्ड और भी तो होता है, पोर्ट, उसको क्या कहते हैं, पोर्ट होता है बंदरगाह, ठीक है ना। तो यहाँ से, अ, मतलब सिर्फ पोर्ट जो है एक्चुअली एक ट्रेडिंग सेंस में यूज किया जाता है।
व्यापार के सेंस में यूज किया जाता है पोर्ट, ठीक है। जैसे अमेरिका से कोई जहाज़ आया तो मुंबई पोर्ट पर आया तो वो तो को तो पोर्ट कह देंगे हम, वो स्टेशन हो गया। पोर्ट जो है वो स्टेशन है, ठीक है। और क्वे क्या हो गया? क्वे हो गया प्लेटफार्म, मतलब ऐसी जगह खड़ा कर देंगे जहाँ से सामान को उतारा या लादा जाता है, वो क्वे हुआ। तो समझ लीजिए ये प्लेटफार्म हो गया और डक पोर्ट जो है वो स्टेशन हो गया। और डक क्या हो गया? डक मतलब डक यार्ड, जहाँ उसकी मरम्मत वरम्मत करते हैं, धुलाई उलाई सफाई वफाई करते हैं, वो डक हो जाएगा। तीनों जगहों पे आप ध्यान रखिएगा, क्वे, डक और एक वर्ड बीच में मैंने अपनी ओर से जोड़ के बोला था पोर्ट, तीनों में क्या डिफरेंस होगा। अब देखिए रिजर्वायर क्या जगह होती है। रिजर्वायर देखिए जब झील वगैरह बन, वो क्या कहते हैं, डैम वगैरह बनते हैं, अक्सर देखा होगा। तो जब डैम बनते हैं तो डैम के पीछे जहाँ डैम होता है उसके पीछे बहुत बड़ी एरिया में झील टाइप की बनाई जाती है जहाँ पानी नदी का रोका जाता है। तो जहाँ पानी का नदी रोका जाएगा, जहाँ पर नदी का, पानी नदी का, हाँ ठीक है, नदी का पानी जहाँ रोका जाएगा उसको स्टोर किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है, उसको कहते हैं रिजर्वायर, ठीक है ना। जलाशय, हिंदी में इसको क्या कहेंगे? जलाशय कहते हैं। और अब तो आजकल जलाशय जो है वो केवल डैम पर ही नहीं बन रहे हैं, क्योंकि पीने वाले पानी की कमी होती जा रही है, तो बरसात का पानी ऐसे बड़े-बड़े जलाशय बन के बरसात का पानी भी रोका जा रहा है। बड़े-बड़े शहरों में इस तरह के प्लान बनते हैं, तो उसको भी रिजर्वायर कहा जाता है, ठीक है। बरसात का पानी रोक लेते हैं तो तीन चार महीना उससे सप्लाई होती जाती है, तो वो रिजर्वायर है। अच्छा, आगे आता है, एक वर्ड दिया है कल्डिसैक। कल्डिसैक ये दो तीन बार एग्जाम में आ जा, आ चुका है ये वर्ड, और इम्पास बहुत बार आया है। दोनों वर्ड एक ही हैं, इम्पास अंग्रेजी में है और कल्डिसैक फ्रेंच भाषा का वर्ड है, और दोनों का मतलब एक ही होता है, बंद गली। ये एक स्ट्रीट होती है, एक गली होती है जिसमें वन एंड होता है। वन एंड का मतलब क्या हुआ, आप जा रहे हैं आगे गली बंद मिलेगी। आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, जैसे ये आपकी सड़क हो गई, ठीक, ये सड़क हो गई, अ, फिर से बनाता हूँ, ये ज़्यादा बड़ा हो गया। आ, ये मान लीजिए आपकी सड़क है, ठीक, ये आप सड़क से जा रहे हैं ये, और इधर से ये गली गई, ये गली गई, अब ये गली गई, आगे जाके ये गली बंद हो गई। तो अगर ये गली आगे जाके खुली नहीं है, यहाँ जाके इसका मुंह बंद है, आप इधर से गए इधर ही लौट के फिर चले आएंगे। तो जिस गली का इधर से मुंह बंद रहता है उसी को कहा जाता है कल्डिसैक या इम्पास। क्लोज एंड वाली या वन एंड वाली स्ट्रीट को कहा जाता है इम्पास। ये एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, be careful about this word. तो आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा एक वर्ड बोअर। तो बोअर का मतलब जानते हैं क्या होता है? बोअर एक ऐसी जगह होती है ना, हाउस इन प्लेजेंट शेड। तो प्लेजेंट शेड का मतलब होता है पेड़ होंगे बड़े बड़े, पेड़ों की छाया में एक घर बना होता है, उसको कहते हैं बोअर। अब हाउस मतलब ज़रूरी नहीं कि ईंट पत्थर का और आलीशान महल हो, वो कुटिया भी हो सकती है। तो पेड़ों के झुरमट और घने, हाँ ये कह सकते हो घने पेड़ों की छाया में, झाड़ियों की छाया में जो रहने की जगह या घर वगैरह बनाते हैं उसको बोअर कहा जाता है। और एवेन्यू इसी से रिलेटेड एक वर्ड होता है। एवेन्यू क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये सड़क है, ठीक है, सड़क है और इधर पेड़ लगे हुए हैं, खूब बड़े बड़े पेड़ लगे हुए हैं। मतलब ये ऐसे बड़े पेड़ हैं कि ये जो ऐसे है ना, इतना इधर आ रहा है और इधर जो पेड़ बना हो ये इतना इधर आ रहा है। तो मतलब सड़क के ऊपर बहुत कई किलोमीटर तक दोनों तरफ से पेड़ और सड़क के ऊपर जाके दोनों ओर से पेड़ एक दूसरे को छूते हुए नीचे ऐसे लगता है जैसे सुरंग में जा रहे हैं। कभी आप ऐसी सड़क से गुजरे होंगे तो वो नज़ारा आप याद करिए कितना खूबसूरत लगता है। दोनों ओर से पेड़, पेड़ों की घड़ी छाया, नीचे से सड़क जा रही है, उसे कहा जाता है एवेन्यू। ठीक है, चलिए अब पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। A wide road, a wide road एक लंबी चौड़ी सड़क होती है, lined with trees on both sides, दोनों साइड से ऊंचे ऊंचे छायादार पेड़ होते हैं, उसी सड़क को कहा जाता है एवेन्यू। ठीक है, तो चलिए ये हो गया, चौबीस वर्ड हम लोग कर चुके हैं और आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन, फिर बोले क्वेश्चन नहीं, वर्ड नंबर ट्वेंटी फाइव। चलिए तो ट्वेंटी फिफ्थ वर्ड है हमारा आउटस्कर्ट्स। आउटस्कर्ट्स का मतलब ऐसा नहीं होगा स्कर्ट के बाहर, ऐसा कोई सेंस नहीं है। ठीक है, तो आउटस्कर्ट्स का मतलब हुआ जैसे मान लीजिए ये एक शहर है, ठीक है, मान लीजिए ये एक शहर है, ठीक, अब इस शहर की ये जो बाउंड्री है इसके बाद दूसरा ज़िला लग जाता है, तो इस शहर की जो ये बाउंड्री है, जो बाहरी सीमा है, ठीक, तो किसी भी शहर की जो बाहरी सीमा होती है उसी को कहा जाता है आउटस्कर्ट्स, आउटर रेंज आप कह सकते हैं इसको। ठीक है, तो कह सकते हैं आप बॉर्डर या outline part of a town, ठीक, किसी शहर का आउटलाइन पार्ट जो होता है उसको आउटस्कर्ट्स कहा जाता है। आगे चलिए बढ़ते हैं, अगला वर्ड है मोर्चुरी। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। मोर्चुरी और मॉर्ज दोनों वर्ड बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। Be careful about these two words. तो मोर्चुरी कौन सी जगह होती है? देखिए दोनों में डेड बॉडी रखी जाती है। मोर्चुरी यहाँ भी डेड बॉडी रखी जाएगी, मोर्ज है यहाँ भी डेड बॉडी रखी जाएगी। But what is the difference between both places where dead bodies are kept? क्या अंतर है मोर्चुरी और मॉर्ज में? अब अंतर देखिएगा। बिल्डिंग वेयर ये तो दोनों में लिखा है, देखिए यहाँ भी लिखा है dead bodies are temporarily kept. Mortuary में क्या लिखा हुआ है? डेड बॉडीज ऐसी जगह जहाँ dead bodies are temporarily kept, और यहाँ लिखा है dead bodies are temporarily kept. दोनों में ये बात आई, दोनों में डेड बॉडीज को टेम्पोरेरीली केप्ट है। अब डिफरेंस का पॉइंट ये है, before burial for identification. Before burial का मतलब क्या हुआ? जलाने, अंतिम संस्कार के पहले आइडेंटिफिकेशन के लिए रखा जाता है और यहाँ ऑटोप्सी के लिए रखा जाता है। मतलब क्या हुआ, मोर्चुरी में कब आता है? पोस्टमार्टम के बाद, और मोर्ज, मोर्ज में कहाँ होता है? पोस्टमार्टम के पहले। बेसिक डिफरेंस क्या है दोनों का? Let's see once more. Mortuary ऐसी जगह हॉस्पिटल में होती है, ये हॉस्पिटल की जगह है। हॉस्पिटल में मोर्चुरी उस जगह को कहते हैं जहां ऑटोप्सी होने के बाद, पोस्टमार्टम होने के बाद डेड बॉडी को रखा जाता है अंतिम संस्कार के लिए, या डेड बॉडी को पहचानने के लिए रखा जाता है। जैसे कहीं ऐसे लावारिस लाश मिली है तो पहचानने के लिए भैया पहचाने ये मतलब किसकी है, पहचान के लिए। और मोर्ज जैसे कहीं एक्सीडेंट वगैरह हुआ होता तो हॉस्पिटल के उस कमरे को कहते हैं जहाँ डेड बॉडी को रखा जाता है पोस्टमार्टम के पहले।
यहाँ से ले जाएंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक। मोर्ज से, मोर्ज में डेड बॉडी रखी जाएगी, ले जाएंगे, मोर्ज के बाद ऑटोप्सी करेंगे, autopsy A U T O P S Y, autopsy मतलब होता है पोस्टमार्टम, पी एम लिख दिया मैंने, पोस्टमार्टम। पोस्टमार्टम होने के बाद कहाँ ले जाएंगे? मॉर्चुरी में रख देंगे। वहाँ से कहाँ चले जाएंगे लेके? शमशान घाट या कब्रिस्तान लेके चले जाएंगे। डिफरेंस समझ में आया मोर्ज और मोर्चुरी के बीच में? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा एम्पोरियम। तो एम्पोरियम एक तरह से संग्रहालय ही होता है, ठीक है। तो एम्पोरियम हो गया। एम्पोरियम वो ऐसा संग्रहालय है नहीं एक्चुअली, जहाँ पर जैसे होते हैं centre where business is carried out, जैसे बड़ा बड़ा बिजनेस लार्ज स्केल पर बिजनेस वगैरह कैरी आउट, जैसे मिल वगैरह के बाद जो कपड़े निकलते हैं तो बहुत बड़े एम्पोरियम में रखे जाते हैं, वस्त्रालय कह सकते हो वहाँ पर एम्पोरियम उसको कहते हैं, जहाँ बहुत ज़्यादा स्टोर होती है कोई चीज़। आइलैंड, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। आइलैंड अब आप लोग जानते हैं बहुत अच्छी तरह से, एक ऐसी जगह जो चारों ओर से पानी से घिरी हो। ये, ये जैसे क्या हो गया, ये एक जगह है और चारों तरफ क्या है, पानी है। ये सूरज भगवान मत समझना, ये पानी है चारों तरफ, ठीक है। चारों तरफ पानी, उसके बीच में थोड़ी सी ज़मीन होती है, उसको आइलैंड कहते हैं। हिंदी में इसको आइलैंड को क्या कहते हैं, द्वीप कहते हैं। क्लियर, ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला वर्ड है हमारा आइलैंड के बाद लिखा हुआ है इस्थमस। तो what do you mean by isthmus? Isthmus क्या होता है? देखिए इस्थमस को हिंदी में कहते हैं जल डमरू मध्य। जल, जल माने पानी, क्या बनाए, डमरू, और डमरू मध्य का मतलब क्या हुआ, जहाँ पानी डमरू के बीच वाला हिस्सा बनाए। तो ये समझ लिए ये हो गई आपकी डमरू, ठीक <laughs> ये डमरू हो गई, और डमरू का मध्य वाला पोर्शन ये हो गया। तो इस जगह जो पानी हो, इधर इधर पानी हो, उसको कहते हैं जल डमरू मध्य कहते हैं, ठीक है। जैसे आपको एक मेरी मैप बहुत अच्छी नहीं है, हंसिएगा नहीं आप लोग। जैसे मान लो ये, आ, वो हो गया इंडिया का साउथ वाला पोर्शन, और ये आ, आ, क्या हो गया, श्रीलंका का पोर्शन हो गया, और इधर क्या हो गया, इधर हो गया पैसे, अरब सागर हो गया, और इधर क्या हो गया, बंगाल की खाड़ी हो गई। तो ये वाला पोर्शन कैसे बना रहा है, ये देखो, ये डमरू बन गया कि नहीं बन गया, ये डमरू वाला, ये डमरू वाला पोर्शन हो गया, ये डमरू के बीच वाला पोर्शन हो गया। तो ये ऐसे बन रहा है ना डमरू, ये देखो ये बन गया डमरू ऐसे। तो इसी को कहते हैं जल डमरू मध्य, इसको कहते हैं इस्थमस, ठीक है ना। चलिए अंग्रेजी में देखिए क्या लिखा होगा, narrow piece of land with water on each side that joins two larger pieces of land. मतलब बीच में लार्ज पीस ऑफ लैंड का मतलब इधर इंडिया और इधर श्रीलंका जुड़ गया, और बीच में क्या बनाया, ये बनाया डमरू, ठीक है। शिव जी का बजाओ टन टन टन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सच में ना बजाने लगिएगा, पहले पढ़ लीजिए बाद में डमरू बजाइएगा, ठीक है। आगे अगला वर्ड है इस्थमस के बाद हमारा पेनिनसुला। पेनिनसुला का मतलब क्या होता है, प्रायद्वीप। क्या कहते हैं इसको, प्रायद्वीप, इसको प्रायद्वीप मत करिएगा, इसको ऐसे लिखा जाएगा। प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है? एक ऐसी एरिया जो कम से कम तीन साइड से पानी से घिरी हो। अब कैसे, जैसे हम कहते हैं इंडियन पेनिनसुला, फिर वही बात करेंगे, आप मैप पर मत जाइए। मान लीजिए इंडिया का साउथ वाला पोर्शन है, मान ही लीजिए, इधर क्या है, इधर है अरेबियन सी, इधर क्या है इंडियन ओशियन, इधर क्या है बे ऑफ बंगाल, ठीक है। तो तीन और देखिए, ये वेस्ट हो गया और ये क्या हो गया, साउथ हो गया, ये हो गया ईस्ट हो गया, तो तीनों ओर से पानी से घिरा हुआ एरिया है, तो इसको कहा जाता है इंडियन पेनिनसुला, मतलब भारतीय प्रायद्वीप, ठीक है, बात समझ गए। तो ये हो गया peninsula. Large area of land that is surrounded by, by water from at least three sides, तीन ओर से घिरा हो, ये हो गया। अब स्ट्रेट क्या होता है, ज्योग्राफी के वर्ड हैं। स्ट्रेट क्या होता है, channel of water connecting two seas. Two seas का मतलब क्या हुआ, इधर एक सी है, इधर एक सी है, इनको कनेक्ट करने के लिए पानी का जो चैनल होता है उसको कहते हैं, अ, स्ट्रेट, ठीक है ना, क्लियर बात हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल को भी वैसे खाड़ी ही कहते हैं, चैनल हो गया। वार्ड क्या चीज़ होती है, वार्ड, अरे जैसे आप कहते हैं ना शहर में, मान लीजिए आप जैसे लखनऊ में रहते हैं तो लखनऊ में कहते हैं कि मैथिली शरण गुप्त वार्ड है, ये इंदिरा गांधी वार्ड है, ये जयप्रकाश लोहिया वार्ड है। तो वार्ड ऐसे ही नाम रखा जाता है छोटे छोटे। जैसे, अ, जो पंचायत चुनाव, यहाँ तो पंचायत चुनाव शहरों में नहीं होते हैं, यहाँ पे क्या होता है नगर पालिका का चुनाव होता है, जो पार्षद वगैरह बनते हैं, तो उसमें एक एक वार्ड से एक एक आदमी खड़ा होता है, तो उसे वार्ड कहते हैं। स्मॉल डिवीज़न ऑफ टाउन, जैसे क्या होगा, डिवीज़न ऑफ टाउन या विलेज, ठीक है, election के पर्पज से टाउन को या शहर को जो डिवाइड कर देते हैं छोटे छोटे वार्ड्स में, इस वार्ड से ये है, इस वार्ड से ये है, तो उसी को कहा जाता है वार्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं। वार्ड के बाद आपका एक वर्ड आता है गैरेट, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से देख लेते हैं थोड़ा ऊपर करके। गैरेट क्या चीज़ होती है? गैरेट होता है, जैसे आपने एक वर्ड सुना होगा ना, कोठा, कोठा या अटारी, गांव में लोगों ने सुना होगा, शहर में पता नहीं सुना है कि नहीं सुना है। आ, कोठा या अटारी एक वर्ड होता है। अटारी आप समझ रहे हैं ना, गांव में, शहर में उसको ये कहते हैं ना बारजा कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपका ये कमरा है, ठीक है, ये छत पड़ी है आपकी, ये छत है, तो छत के ऊपर इतनी खाली जगह, ये छत के ऊपर ये इतनी जगह खाली रखते हैं, आ, अंदर से जो छत होती है, ऊपर की छत और अंदर की छत के बीच में इतनी जगह रख देते हैं स्टोर वगैरह करने के लिए, उसी को कहते हैं गैरेट, ठीक है। गांव में कच्चे मकान में बनते था, कोठा पाटा जाता था, तो उसी को कहा जाता है गैरेट, ठीक है। ये जगह होती है, अपर रूम होता है, अपर रूम या storey immediately under the roof, छत के नीचे, आपकी जो रूफ है रूफ के नीचे और सीलिंग के ऊपर, ये आपकी सीलिंग हो गई, ये आपका रूफ हो गया, सीलिंग और रूफ के बीच में थोड़ी खाली थोड़ी सी जगह रखी थी सामान वामान रखने के लिए, उसको गैरेट कह दिया जाता है, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? अगला वर्ड है ऑडिटोरियम। ऑडिटोरियम तो पता है यार, मूवी देखने जाते हो, जहाँ बैठे रहते हो, जहाँ बैठ के मूवी देखते हो, ऑडिटोरियम कहा जाता है। या, स्टेडियम वगैरह में जहाँ बैठ के आप मैच देखते हो उसको ऑडिटोरियम कहा जाता है। तो ठीक है, जहाँ बैठ के आप तमाशा देखते हैं, Big hall where seats are arranged for the audience, इसको ऑडिटोरियम कहा जाता है। हिंदी में आ, क्या पता नहीं, हिंदी में या नहीं याद आ रहा है इस समय, तो ये ऑडिटोरियम आप समझ रहे हैं। थ्रेशोल्ड क्या होता है जी? थ्रेशोल्ड का मतलब क्या हुआ, जैसे ये आपके घर का दरवाज़ा है, ठीक, ये मान लीजिए दरवाज़ा है, ये घर का दरवाज़ा है और ये आपकी फर्श है, तो दरवाजे को क्या कहते हैं ना, फर्श से इतना ऊपर ऐसे उठा हुआ होता है, ठीक है, करीब एक फुट का आधा फुट का ऊपर, चौखट कह सकते हो ना वो, लेकिन चौखट हर घर के हर दरवाजे में होती है। और जो थ्रेशोल्ड होता है ना कि जो आपका प्रवेश द्वार होता है घर का, जो एंट्रेंस गेट होता है ना, मेन मेन बाहर जो सबसे बाहर वाला दरवाज़ा होता है घर का, उसके नीचे ऐसे ऊंचा सा एक चौखट टाइप का बना होता है। आप फिल्मों में देखा होगा आपने कि जब दुल्हन आती है तो जो वो क्या कहते हैं चावल सा भरा हुआ लोटा होता है, तो वो चौखट के इस पार होता है, तो चौखट पैर उठा के चौखट लांघती है, उसके बाद पैर से वो लोटा ढकेल देती है, तो उसी को चौखट को कहते हैं थ्रेशोल्ड, उसी को कहते हैं घर की दहलीज, ठीक है, एंट्रेंस ऑफ अ हाउस। बात समझ में आ गए। चलिए बार, एक वर्ड होता है बार। बार का मतलब क्या होता है, जहाँ एक जगह होती है जहाँ ड्रिंक वगैरह सर्व किराए कराते हैं, जहाँ अरे मतलब समझ लीजिए ना पीने उने, हिंदी में क्या कहते हैं उसको पता है ना, हिंदी में तो कहते हैं मैं खाना, ठीक, मैं खाना, जहाँ मिलता है पैमाना, ठीक है। चलिए अच्छा, ये तो शायरी हो गई, हालांकि मुझे आती वाती नहीं शायरी वायरी, बस ऐसे ही बात बन गई तो बना दिया। तो बार का मतलब समझ में आ गया ना, जहाँ पर शराब वगैरह पीने को दिया जाता है, लिकर अल्कोहलिक ड्रिंक दिया जाता है। ऐसे ही एक वर्ड होता है ना पब, पब होता है, पब में भी यही चीज़ होती है, वहाँ पे पीने उने का इंतज़ाम होता है। अच्छा, ये जो बार होता है इसमें ड्रिंक और डांस वगैरह का भी प्रोग्राम होता है, पब वगैरह में खाली मतलब पिया हुआ करते हैं, ये सी चीज़ हो गई। तो बार समझ में आ गया। बार के बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक बार वकील भी को भी कहते हैं, वो वाला मत समझिएगा, ठीक है। बार लोहे की एक छड़ भी होती है। कैसीनो, कैसीनो क्या चीज़ होती है, एक तरह से जुआ घर होता है जी। देखिए एक प्लेस क्या है, गैम्बलिंग टेबल्स। गैम्बलिंग टेबल्स का मतलब देखोगे बड़े बड़े होटलों में जहाँ कैसीनो होता है, एक बड़ी सी टेबल होगी और इस पर यहाँ कुछ लोग, यहाँ कुछ लोग, यहाँ कुछ लोग, यहाँ कुछ लोग पत्ते फेंट रहे होते हैं, ताश खेल रहे होते हैं, तो इसी को कहा जाता है, जहाँ पर इस मेज़ को कहते हैं कैसीनो, जिसमें आप जुआ खेलते हैं बैठ के, ठीक है। तो अगला वर्ड देखते हैं, कैसीनो के बाद लिखा अब, अरे एक लाइन छूट गई, चलिए ये वाला देखते हैं कि कैबरेट। कैबरेट क्या होता है, तो अभी थोड़ी देर पहले आपने क्या पढ़ा था, बार, बार के बाद आपने क्या पढ़ा, कैसीनो। कैसीनो के साथ क्या पढ़ रहे हैं, कैबरेट। कैबरेट का मतलब क्या होता है, एक ऐसा रेस्टोरेंट होता है, ठीक, एक ऐसा रेस्टोरेंट होता है जहाँ पर वैरायटी ऑफ शो, मतलब आप खाइए पीजिए, चाय पानी नाश्ता करिए, ड्रिंक वगैरह करना हो तो ड्रिंक वगैरह करिए, और स्टेज पर डांस वगैरह भी हो रहा होता है, उसको कहा जाता है कैबरेट। तो रेस्टोरेंट में जो आ, मतलब डाइनिंग हॉल होता है रेस्टोरेंट का, वहाँ पर जो स्टेज होता है जिस पे कैबरे का डांस वगैरह चलता है, उसको कहते हैं कैबरे।
ठीक है, एक वर्ड है स्वीट, इसको सूट मत पढ़िएगा, इसको क्या बोलते हैं, स्वीट पढ़ते हैं। ये देखिए स्वीट मिठाई वाला भी नहीं है, ये ऐसे होता है स्वीट। तो ये होटल का कमरा होता है, ठीक है ना। होटल वगैरह जब आप जाते हैं होटल वगैरह में कमरा लेते हैं तो कहते हैं वन रूम स्वीट चाहिए कि टू रूम स्वीट चाहिए, तो ऐसे ही होता है स्वीट। स्वीट जो होटल के कमरे होते हैं उनको कहा जाता है। कहते हैं ना कि हमने एक स्वीट बुक किया है, ठीक है। आगे चलते हैं, डॉर्मेटरी क्या चीज़ होती है। डॉर्मेटरी में तो होता है ना एक कमरा होता है जो सोने के लिए होता है, तो परमानेंट नहीं, रात का सोने के बेडरूम नहीं है ये, वर्क प्लेस पर जो सोने के लिए आराम करने के लिए जगह होती है वर्क प्लेस पर। आजकल तो बड़े-बड़े ऑफिसों में डॉर्मेट्री बनने लगी है, जैसे बैंक वगैरह है तो बैंक में बैंक मैनेजर जब आठ घंटे चार घंटा काम कर लेता है, थक जाता है तो लंच करेगा। लंच के बाद बगल में ही एक डॉर्मेट्री बनी रहती है। डॉर्मेट्री में सोफ़ा वोफा लगा रहता है, जूता निकाल के थोड़ी देर के लिए करवट हो लेते हैं और थोड़ा आराम आराम कर लेते हैं, तो एक आध घंटे का रेस्ट होता है सीएस्टा लेने के बाद। सीएस्टा एक अच्छा वर्ड मुझे याद आया, सीएस्टा क्या होता है, S I E S T A, siesta एक वर्ड होता है। सीएस्टा का मतलब होता है दोपहर में खाना खाने के बाद जो आप एक घंटे की नींद लेते हैं उसी को सीएस्टा कहा जाता है। तो वही दोपहर में लंच करने के बाद जो सीएस्टा लेने के लिए कमरा बना होता है एक घंटे के रेस्ट के लिए, थोड़ा लेट वेट जाने के लिए, उसी को डॉर्मेट्री कहते हैं। अब यहाँ मैंने लिखा हुआ है कि स्कूल में या कॉलेज में, ये पब्लिक कॉलेज लिखा है या पब्लिक इंस्टीट्यूशन है, तो कोई भी ऑफिस वगैरह में, आजकल प्राइवेट में भी बनता है, जो भी ऑफिस वगैरह या इस तरह के इंस्टीट्यूट वगैरह होते हैं तो वहाँ पर डॉर्मेट्री बनाई जा रही है। आजकल नया ट्रेंड चलाया है, इससे लोगों की कार्य क्षमता बढ़ती है ना, आदमी थकने के बाद एक घंटा आराम कर लेगा, फिर आएगा तो और जोर से काम करेगा, ठीक है। कुर्सी पर बैठे बैठे थोड़े ना कमर टेढ़ी हो जाएगी तो आगे दोपहर के बाद वर्क पावर कम हो जाती है। तो आउट हाउस क्या होता है? आउट हाउस का मतलब होता है ना, जैसे ये घर होता है, ये घर है तो घर के बाहर यहाँ पर थोड़ा सा दो तीन क्वार्टर वगैरह बना दिया जाता है, जैसे उनके लिए, जैसे जो फैमिली के सर्वेंट वगैरह होते हैं उनके लिए बना दिया जाता है। तो घर के बाहर जो दो तीन कमरे बने होते हैं उनको आउट हाउस कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। ये small building adjoining the main building, main building से जुड़ी हुई जो छोटी छोटी बिल्डिंग होती है, मतलब वो छोटे छोटे कमरे होते हैं जिसमें नौकर वगैरह रहते हैं, उनके खाने पीने का इंतजाम होता है, वो होते हैं आउट हाउस, ठीक है। आउट हाउस के बाद आप देखिए एक वर्ड लिखा हुआ है प्रीमाइजेज। तो what do you mean by premises? Premises का मतलब जानते हैं क्या होता है? प्रीमाइजेज का मतलब होता है प्रांगण, ठीक है। क्या हो गया ये? प्रांगण होता है, ये हो गया प्रांगण। जैसे कहते हैं विद्यालय प्रांगण, जैसे कहते हैं बैंक का प्रांगण या यूनिवर्सिटी कैंपस कहते हो। तो प्रीमाइजेज का मतलब आप ऐसे ही समझ लो ना, कैंपस, ये हो गया university campus, bank campus, office campus, ऐसे होता है। तो एक परिसीमा होती है चारों ओर की, उसका जो दायरा होता है। तो house and surrounding land, house के वो जो बिल्डिंग है उसके चारों ओर जो सराउंडिंग लैंड होती है, लैंड होती है उसको कहते हैं कैंपस। समझ लो ना आप, कैंपस तो समझ रहे हैं ना, उसी को प्रीमाइजेस कहते हैं। पिलग्रिमेज क्या होता है? पिलग्रिमेज का मतलब होता है ना तीर्थ। क्या होता है? तीर्थ। जैसे आप क्या कहते हैं, पुण्य कमाने के लिए जाते हैं प्रयागराज, तो प्रयागराज गंगा नहाएंगे, प्रयागराज क्या हो गया, एक तीर्थ हो गया। आप केदारनाथ जाते हैं, वो क्या हो गया, एक तीर्थ हो गया। आप मान लीजिए अमृतसर जाते हैं, स्वर्ण मंदिर जाते हैं, वो क्या हो गया, एक तीर्थ हो गया। मुस्लिम लोग मक्का मदीना जाते हैं तो वो क्या है, तीर्थ है। तो ऐसे ही तीर्थ स्थलों को कहा जाता है पिलग्रिमेज। चलिए यहाँ लिखा है journey made by people to holy place. Holy place या श्राइन्स की जो हम लोग यात्रा करते हैं उसको कहा जाता है पिलग्रिमेज। ठीक है, आगे चलिए, क्रील क्या चीज़ होती है? क्रील बड़ा अच्छा वर्ड है, कई बार एग्जाम में आया है। क्रील, क्रील वो टोकरी है जिसमें हम लोग मछली पकड़ते हैं। अरे हम लोग नहीं भाई, मैं मछली नहीं पकड़ता। तो जो फिशरमैन होते हैं, फिशरमैन फिश पकड़ते हैं, फिश पकड़ के जिस टोकरी में रखते हैं तो उसी को कहा जाता है क्रील। अच्छा वर्ड है, ये ssc में पूछा जाने या किसी भी एग्जाम में पूछा जाने, बार बार ssc मुँह से निकल जाता है। अब ये ना समझिएगा और लोग ये ना समझिएगा हम ssc की बात कर रहे हैं। nda में, cds में और जितने भी एग्ज़ाम होते हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, जिसमें vocab पूछी जाती है, उसमें ये वर्ड क्रील पूछा जा सकता है। अच्छा वर्ड है, पूछा जाने लायक है। सीथ या स्कैबर्ड क्या होता है? सीथ या स्कैबर्ड, आप एक वर्ड में हिंदी में लिख दे रहा हूँ इसका म्यान। ठीक, म्यान समझ रहे होंगे ना, म्यान क्या होता है? म्यान जिसमें तलवार रखी जाती है, अब आप समझ गए होंगे। तो वो जगह, वो एक छोटा सा डिब्बा टाइप का होता है जिसमें तलवार रखी जाती है, उसे हम लोग कहते हैं सीथ। अ केस, ठीक है, इन विच ब्लेड या सॉर्ड रखी जाती है, जिसमें तलवार रखी जाती है। पोर्टफोलियो क्या चीज़ होता है? पोर्टफोलियो एक छोटा सा बैग होता है। देखिए एक पोर्टेबल केस होता है, हाथ में लेकर चलने लायक एक छोटा सा बैग होता है, इसमें पेपर वगैरह होते हैं, ड्राइंग्स वगैरह होती हैं। अब ब्रीफ केस कह सकते हैं उसको, छोटी सी अटैची होती है या बैग होता है। देखते हैं लोग, लोग कंधे में टांगे रहते हैं, लंबा सा पट्टा लगा होता है। तो कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा बैग जिसमें आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह, कागज़ वगैरह रखते हैं, उसी को पोर्टफोलियो कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पोर्टफोलियो के बाद हम लोग अगला वर्ड है हमारा रेटिक्यूल। रेटिक्यूल क्या होता है? रेटिक्यूल कहते हैं उस पर्स को, क्या है, लेडीज़ हैंडबैग। ठीक है, तो जो महिलाओं का हैंडबैग होता है आ, उसी को कहा जाता है, या वर्क बैग होता है उसी को रेटिक्यूल कहा जाता है। ये आ चुका है एग्जाम में, कई बार पूछा गया है। बट या हॉक्स हेड क्या कहा जाता है? बट या हॉक्स हेड, ये क्या होता है? एक बड़ा सा कास्क होता है जिसमें क्या रखी जाती है? वाइन या बियर रखी जाती है। ठीक है, बट या हॉक्स हेड होता है। क्या है ये? एक बड़ा सा कास्क होता है, एक लार्ज कास्क होता है जिसमें वाइन या बियर रखी जाती है। ठीक है, तो ये तो इम्पोर्टेंट वर्ड हो गया। कुछ लोग मुस्कुरा रहे होंगे अंदर ही अंदर, ठीक है मुस्कुरा लो, कोई बात नहीं। आगे एक वर्ड लिखा हुआ है एवर, ई वी ई आर। तो एवर क्या होता है? एक लार्ज जग या पीचर होता है, एक बड़ा सा जग होगा या एक घड़ा होगा जिसमें पानी रखा जाता है, किस लिए? वॉश बेसिन के लिए। तो अब तो वॉश बेसिन के ऊपर टोटी लगी होती है ना भाई, तो पहले के ज़माने के ये सब वर्ड्स हैं ना, वो ज़माने में जब इस तरह के पाइपलाइन से सप्लाई नहीं होती थी, कुआँ होता था, हैंडपंप होती थी, तो वो पानी ला करके इसी ईवर में रखा जाता है। एक बड़ा सा जग होता है, बड़ा सा पिचर होता है, इसी में रखा जाता था, जहाँ वॉश बेसिन होता है उसके ऊपर, तो वहीं से पानी उसमें गिरा करता था, ठीक है। तो वो टंकी की तरह <laughs> काम करता था, समझ गए। पाइपलाइन नहीं होती थी कि आप टोटी खोल लिए और पानी गिरने लगा। तो उसके पहले टोटी का पूर्वज समझ लीजिए इसको, जो टंकी है छत की, उस तरह से समझ लीजिए, ईवर कहते थे उसको। और एक वर्ड है ना क्रुएट, क्रूएल नहीं है, सी आर यू ई एल नहीं है, C R U E T है। तो क्रुएट का मतलब क्या होता है, एक छोटी सी बोतल होती है, छोटा सा, इसमें क्या होता है कि चटनी वगैरह, सॉस वगैरह, ये सब चीज़ें रखी जाती हैं। होटल वोटल में देखा होगा या कुछ लोगों के घर पे भी होता है, बढ़िया जिनका डाइनिंग रूम वगैरह होता है, तो छोटी छोटी ऐसे ही छोटी सी कटोरी होती है, इतनी छोटी सी कटोरी होती है, इसमें अचार रखा जाएगा, अचार है, सिरका है, चटनी वगैरह, तो वो छोटी सी कटोरी में रखा जाता है, उसी को कहते हैं कुरवेट, ठीक है ना। या बॉटल होती है, छोटी सी बॉटल, जिसमें अरे वो टोमेटो सॉस वगैरह जैसे नहीं होता है, आ, मेज़ वगैरह पे रखते हैं, टोमेटो सॉस के वो रखते हैं, तो वो बॉटल जो चटनी की बॉटल या सॉस की बॉटल होती है, उसी को क्रुएट कहते हैं। चलिए आगे आते हैं। 52, वर्ड नंबर 52 क्या था, ये कैडी है। कैडी क्या होता है, एक छोटा सा बॉक्स होता है जिसमें चाय रखी जाती है, ठीक है ना, केतली समझो, और जिसमें चाय रखी जाती है वो छोटा सा बॉक्स होता है। चलिए आगे, डिकेंटर, एक वर्ड लिखा हुआ है डिकेंटर। ये डिकेंटर क्या चीज़ होती है, देखिए डिकेंटर है एक ऑर्नामेंटल ग्लास बॉटल होती है। ये बढ़िया वर्ड है, अभी पढ़िएगा मज़ा आएगी। एक आ, मतलब ऑर्नामेंटल ग्लास बॉटल होती है, बड़ी सजी धजी, बहुत डिज़ाइन में, बहुत ही मतलब ऐसे डेकोरेटेड होती है। होल्डिंग वाइन किसके लिए होती है, वाइन या दूसरे अल्कोहलिक ड्रिंक के लिए। अरे वो फिल्म उल्मों में देखा नहीं होगा कि एक मतलब देखिए एक ऐसी सी गिलास होती है, ये एक पतला सा निकला, ये ऐसे और ये ऐसे, अब इस तरह का थोड़ा सा स्टाइल नहीं बन पाया मुझे उस तरह से, तो ऐसे मतलब ऐसे होती है वो गिलास, ऐसे ऐसे निकल आएगा, ऐसे निकल आएगा, ये ऐसे बना रहेगा और ये ऐसे इसमें अब ये समझ लो, हाँ, तो इस तरह का कुछ होता है, इसी को कहा जाता है डिकेंटर, ठीक है। अगला वर्ड आ गया सेलर। सेलर क्या होता है, देखिए एक अंडरग्राउंड प्लेस होता है जहाँ पे वाइन या आ, इस तरह की दूसरी चीज़ें प्रोविजंस स्टोर की जाती हैं फॉर स्टोरिंग वाइन, ठीक। अंडरग्राउंड प्लेस है, ठीक है, जो ज़मीन के नीचे, मतलब तहखाना समझ लीजिए, एक तहखाना होता है जहाँ शराब वराब रखी जाती है, उसको सेलर कहा जाता है। ब्रीवरी क्या होती है, ब्रीवरी उस फैक्ट्री को कहते हैं जहाँ बियर बनाई जाती है, ठीक, बी डबल ई आर है। बियर मतलब क्या हुआ, एक तरह की ये भी शराब होती है, तो बियर जहाँ बनाई जाती है उसको ब्रीवरी कहा जाता है। डिस्टिलरी कहाँ होती है, डिस्टिलरी उस जगह को कहा जाता है जिसको लिक्कर बनाया जाता है। जहाँ लिक्कर का मतलब क्या हुआ, शराब। तो अब यानी किसी भी तरह की शराब बनती है तो उसको डिस्टिलरी कहेंगे। और क्वेश्चन बियर पर पूछ लिया है तो क्या करेंगे, ब्रीवरी। ध्यान रखिएगा, बियर जहाँ बनती है वो ब्रीवरी है और किसी भी तरह का लिक्कर जहाँ बनता है वो डिस्टिलरी है। तो डिस्टिलरी के बीच में ब्रीवरी आ सकता है, उसका बच्चा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारे सामने बूथ। तो बूथ क्या चीज़ होती है? बूथ कोई भी चीज़ होती है, जैसे मिल्क बूथ, पराग, पराग का दूध जहाँ मिलता है क्या कहते हैं, वो पराग का बूथ है, ठीक है। ऐसे ही जैसे कि फ़ोन वगैरह का बूथ होता है तो वही है। मेले वगैरह में, जैसे जब आप मेला वगैरह देखने जाते हैं तो वहाँ पे होता है, हॉर्स रेस वगैरह होती है, तो वहीं पर एक कवर्ड स्टॉल होता है, ठीक है, ऊपर से ढका होता है, कवर्ड होता है, उसी को कहते हैं। टैनरी क्या चीज़ होती है भाई? टैनरी होती है जहाँ पर लेदर से आ, क्या कहते हैं, लेदर से स्किन से लेदर बनाया जाता है, ठीक है, वो थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा था। टैनरी उस जगह को कहते हैं जहाँ स्किन, स्किन मतलब क्या हुआ, जानवरों की खाल, स्किन हो गई, उस जानवर की खाल को प्रोसेस करके उससे लेदर बनाते हैं, ठीक है ना। तो जैसे आप लोग बेल्ट पहनते हैं, जैकेट पहनते हैं और पर्स वगैरह रखते हैं लेदर की, तो अब जानवरों की खाल सीधे सीधे सिल के दे दी जाए तो आप नहीं रखेंगे ना उसको पर्स की तरह, उसको प्रोसेस कर दिया जाता है, जानवरों की खाल को प्रोसेस करके लेदर बनाया जाता है। तो उसी जहाँ पर ये काम किया जाता है उसको टैनरी कहते हैं, ठीक है, ये होते हैं टैनरी। आगे एक वर्ड है रेंडेजुअस, बढ़िया वर्ड है। रेंडेजुअस वर्ड क्या होता है, जहाँ पर मीटिंग वगैरह अरेंज की जाती है उसको रेंडेजुअस वर्ड कहते हैं, ठीक है। तो a meeting that you have arranged, वो जगह है जहाँ पर मीटिंग वगैरह की जाती है उस प्लेस को कहा जाता है, अक्सर मीटिंग वगैरह होती है उसी को रेंडेजुअस कहते हैं, ठीक है। और एक वर्ड है आपका लेबरिंथ, कई बार एग्जाम में पूछा गया, ये इंपॉर्टेंट वन है, ठीक है, सुपर डुपर इंपॉर्टेंट इसको कह सकते हैं। ये लीजिए आपको हमने कर दिया। तो ये है एक कॉम्प्लिकेटेड सेट ऑफ पाथ होता है, रास्ते का एक कॉम्प्लिकेटेड सेट होता है या पैसेज, और जिससे मतलब निकलना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं इसके लिए एक वर्ड लिख दूं, आप समझ जाएंगे। अगर आप लखनऊ के होंगे तो आपको मज़ा आएगी। आप भूल भुलैया कभी टहले हैं तो भूल भुलैया नहीं टहले हैं तब भी समझ लीजिए, भूल भुलैया इसको क्या कहता है, इसी को कहा जाता है मेज या लैबरिंथ कहते हैं। तो पुराने ज़माने में राजा के महल वगैरह कुछ इस तरह से घुमावदार बनाए जाते थे कि मान लो दुश्मन अटैक कर देता है तो उन रास्तों में भटक कर रह जाएगा और ठीक जगह पहुंच ही नहीं पाएगा, तो इसीलिए भूल भुलैया बनाई जाती थी, ठीक है। महल में ऐसे ऐसे रास्ते, ऐसे ऐसे गलियारे, ऐसे ऐसे पास होंगे, आप जिधर से घुसेंगे आधा घंटा घूमने के बाद फिर वहीं निकलेंगे, पता ही नहीं चलेगा कि हम जा कहाँ रहे हैं, ठीक है। तो उसी को कहते हैं भूल भुलैया, लैबरिंथ या मैज, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के सिक्सटी वर्ड्स, और ये सिक्सटी वर्ड्स क्या हैं, ये पार्ट वन है, प्लेसेज में पार्ट वन था, ठीक है। इसका पार्ट टू अब आएगा अगली बार जल्दी ही। तो पार्ट टू में क्या होगा, ये तो थिंग्स से रिलेटेड था, पार्ट टू किससे रिलेटेड होगा जानते हैं? पार्ट टू रिलेटेड होगा ह्यूमन से। ये सब ह्यूमन से जुड़ी हुई चीज़ें होंगी, जैसे ऐसे समझ लीजिए कि जहाँ हम खाना खाते हैं, जहाँ हम घूमने जाते हैं, ठीक है, और जैसे बीमार होने पर हवा पानी बदलने के लिए जहाँ जाते हैं, तो इस तरह से ह्यूमन से रिलेटेड जगहों को रखेंगे उसमें पार्ट टू में, और एनिमल से रिलेटेड जगहों को रखा गया है। पार्ट टू इतना बड़ा नहीं है, सिक्सटी वर्ड का नहीं है, वो कम है, फोर्टी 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 वर्ड का है, ठीक है। तो ये था पार्ट वन। इसमें आप लोग अपनी प्रतिक्रिया हमको ज़रूर दीजिएगा और जल्दी ही पार्ट टू के साथ फिर आप लोगों के साथ आ, सामने होंगे। और टिल then आप लोग ठीक रहिए और खाते पीते स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए। फिर मिलेंगे, till then take care, thank you.